Hello friends, good morning all of you. मैं Sunil Sharma, your English teacher. You are heartily welcome in Vivekananda online classes. आप सबका हार्दिक अभिनंदन है दोस्तों विवेकानंद के ऑनलाइन क्लासेज में। दोस्तों, आपका कल के ऑडियो लेक्चर में आपका जो फ्रेमिंग क्वेश्चन वाला टॉपिक है वो क्लियर हुआ है। आज अपन Adverb को तैयार करेंगे। Adverb मीन्स क्रिया विशेषण। संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले को विशेषण कहते हैं और उसको दोस्तों इंग्लिश में एडजेक्टिव कहते हैं। पर कुछ ऐसे विशेषण भी होते हैं जो क्रिया की विशेषता बताते हैं। इसको आप इसकी डेफिनेशन देखें, वे शब्द जो या तो क्रिया की विशेषता बताते हो या विशेषण की बताते हो या फिर क्रिया विशेषण विशेषण या अन्य किसी क्रिया विशेषण की विशेषता बताते हो, उन्हें हम क्रिया विशेषण कहते हैं। चलते चलते अपन इसको इंग्लिश में भी इसकी डेफिनेशन देखते हैं। An adverb is a word which tell more about a verb. Manish reads loudly. अब इसमें लाउडली जोर से पढ़ने के लिए बताया गया है। रीड्स क्या है? क्रिया है दोस्तों इसमें, और लाउडली जोर से, तो ये क्रिया विशेषण हो गया, Adverb हो गया। एक एग्जाम्पल दिया है इसमें। अब कौन-कौन से शब्द आपके क्रिया विशेषण में आते हैं दोस्तों? जैसे ऑफन है, now, always, enough, so, quite, here, there, seldom, certainly, usually, sometime, yet. ये सब क्रिया विशेषण में आते हैं। मोस्टली क्रिया की विशेषता बताने वाले को एक लाइन में अपने कह सकते हैं क्रिया विशेषण। Adverb ऑफ टाइम, समय का बोध कराने वाले। अब देखो, सबसे पहले क्रिया विशेषण को किसी ग्रामर में तीन भागों में बांट रखा है, किसी में चार भागों में बांट रखा है। मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला इसमें है Adverb ऑफ टाइम। ये वे विशेषण होते हैं दोस्तों जो वाक्य में हमें बोध कराते हैं किसका, कि कार्य कब हुआ, कार्य होने का समय का बोध कराते हैं। कहने का तात्पर्य है तो जो कार्य होने के समय का बोध कराए ऐसे विशेषणों को समय का बोध कराने वाले विशेषण कहेंगे, और इंग्लिश में समय का बोध कराने वाले क्रिया विशेषण कहेंगे, सॉरी, और इंग्लिश में Adverb ऑफ टाइम कहेंगे। पहला प्रकार है दोस्तों ये क्रिया विशेषण का। अब इसमें कौन-कौन से को रख सकते हो? नाउ यानी अब, ये सब समय के लिए आते हैं। येट यानी अभी, सून जल्दी, टुडे आज, देन तब, यस्टरडे बीता हुआ कल, टुमारो आने वाला कल, ये सब समय के लिए है। जैसे ही केम यस्टरडे, वह यहाँ कल आया। दोस्तों ही केम यस्टरडे, तो एक वाक्य आपका ये हो गया। ही विल कम सून, शीघ्र, सून भी अब आपका ये Adverb of time है, यानी समय का बोध कराने वाला क्रिया विशेषण है कि वो जल्दी आएगा। दूसरा आपका है Adverb of Adverb of place, स्थान का बोध कराने वाले क्रिया विशेषण। इनके नाम में इनकी परिभाषा है दोस्तों, ऐसे विशेषण जो वाक्य में आते हैं और आपको किसी कार्य का स्थान बताए कि कार्य कहाँ हुआ, कहाँ संपन्न हुआ। इसमें कौन कौन से आते हैं? हियर है, देयर है, अप है, डाउन है, अंडर है, बिलो है, अबो है। जैसे सीता वेंट देयर, देयर यानी वहाँ, सीता वहाँ गई, तो ये वहाँ के लिए आ रहा है दोस्तों। और जैसे कम हियर, यहाँ आओ, तो वे विशेषण, वे के वे शब्द जो वाक्य में हमें किसी कार्य का स्थान बताएं उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। तो दोस्तों आज के इस ऑडियो लेक्चर में सबसे पहले अपन ने क्रिया विशेषण की परिभाषा देखी। क्रिया विशेषण को इंग्लिश में क्या कहेंगे? Adverb. संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द कौन से होते हैं दोस्तों? संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले विशेषण होते हैं, जिनको अंग्रेजी में एडजेक्टिव कहते हैं। और ऐसे शब्द जो वाक्य में किसी क्रिया की विशेषता बताएं क्रिया विशेषण कहलाते हैं। इसमें कुछ शब्द रखे गए हैं, ऑफन, now, always, ये मैंने बता दिए। फिर क्रिया विशेषण के प्रकार, इसमें से अपन ने दो प्रकार आज क्लियर किए हैं। एक तो Adverb ऑफ टाइम यानी समय का बोध कराने वाले क्रिया विशेषण। ऐसे ऐसे वे शब्द जो वाक्य में आते हैं और आपको किसी भी कार्य के संपन्न होने का समय का बोध कराएं, वो Adverb ऑफ टाइम कहलाएंगे दोस्तों। और Adverb ऑफ पैलेस जो दूसरा आपका क्रिया विशेषण है, यानी स्थान का बोध कराने वाले क्रिया विशेषण, आपको यहीं तक लिखना है, सेकंड तक, as a homework in your notebook and send me after five P M on my personal WhatsApp number. ये इसमें एक बार और बता दूं आपको मैं, Adverb ऑफ पैलेस में वे शब्द जो वाक्य में आते हैं और किसी भी कार्य का, किसी भी कार्य का स्थान का निर्धारण करते हैं कि ये कार्य कहाँ संपन्न हुआ, वो सब कहलाते हैं Adverb of place. Okay, go ahead, best of luck.